नमस्कार दर्शकों, मैं हूं चेतना शर्मा आपके साथ और आपका स्वागत है rajasthan samvad की खास पेशकश nirdalya Samvad में। आज इस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं वो है देश के युवाओं से जुड़ा हुआ। जी हाँ, जो देश का भविष्य होते हैं। और आपको बताऊंगी कि कैसे युवाओं की उम्मीदवार पर आप खरे उतर सकते हैं निर्दलीय उम्मीदवार बनकर। तो इस मुद्दे पर चर्चा के लिए लास्ट तक मेरे साथ मौजूद रहिएगा। तो yuva voters के लिए रोजगार सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा होता है जिस पर विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए। युवा वर्ग देश के भविष्य का वो हिस्सा होता है और उनके लिए रोजगार का मामूली महत्व नहीं बल्कि बहुत ज्यादा महत्व रहता है। yuva voters को शिकायत रहती है कि पार्टियां रोजगार के मुद्दे की अनदेखी करती हैं और इस ओर कोई ध्यान नहीं देती हैं। नए वोटर्स और yuva voters के विकास के एजेंडे पर काम करने वाले युवा उम्मीदवारों का विचार बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। इन युवा उम्मीदवारों के बगैर ना पार्टियां रोजगार के मुद्दे को अकेले ही चुनौती देने में रुकी रहती हैं। निर्दलीय उम्मीदवार युवा के रोजगारों के लिए काम करने का वादा करते हैं। वे yuva voters के साथ जुड़कर उनके विकास के लिए कई महत्वपूर्ण कदम उठाने का आश्वासन भी देते हैं और अगर उनको मौका मिल जाता है तो वो उन पर आगे भी काम करते हैं। yuva voters के लिए रोजगार का मुद्दा उनके जीवन के सबसे महत्वपूर्ण मुद्दों में से एक होता है और ये सारे समुदायों के लिए ही विशेष है। yuva voters का समर्थन पाकर निर्दलीय उम्मीदवार युवाओं के रोजगार के लिए कठिन मेहनत करते हैं और उनकी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए प्रयासरत भी रहते हैं। yuva voters के लिए रोजगार के मुद्दे पर काम करने वाले युवा उम्मीदवारों का समर्थन करके हम देश के युवा पीढ़ियों के भविष्य को सुरक्षित और सुखमय बनाने के लिए कदम बढ़ा सकते हैं। yuva voters के लिए रोजगार एक बहुत बड़ा मुद्दा है और इसे गंभीरता से लेना चाहिए। बावजूद इसके राजनीतिक पार्टियां वादे तो कर लेती हैं लेकिन निभाती बिल्कुल नहीं हैं। आजकल के दौर में भारतीय युवा अपने भविष्य के लिए नौकरी की तलाश में जुटे रहते हैं और चाहते हैं कि रोजगार के मुद्दों पर काम करें सरकारें। yuva voters को यही शिकायत बनी रहती है कि राजनीतिक पार्टियां रोजगार के मुद्दों को सिर्फ और सिर्फ उनके वोट पाने के लिए भुनाती हैं, बाकी इस और कोई भी ध्यान नहीं देती हैं। बहुत सारी रिपोर्ट्स अगर आप उठा के देखेंगे इनसे जुड़ी हुई तो आप ये जानेंगे कि नौकरी के अवसरों की कमी युवा पीढ़ी के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती होता है। इसी के परिणाम स्वरूप yuva voters के लिए रोजगार एक बहुत बड़ा टॉपिक है और आम चुनावों के लिए भी एक ये महत्वपूर्ण उद्देश्य बन जाता है। नए वोटर्स के लिए रोजगार के मुद्दे पर काम करने वाले युवा उम्मीदवारों का विकल्प निर्दलीय उम्मीदवारों में से आ सकता है। निर्दलीय उम्मीदवार अपनी चुनावी घोषणाओं में युवा के रोजगारों के लिए काम करने का संकल्प लेते हैं और उनके विकास के एजेंडे को इम्पोर्टेंट स्थान जो मिलना चाहिए वो भी देते हैं। सड़क पर जुटे yuva voters ये कहते हैं कि नौकरी के अवसरों को बढ़ाने और उनके जीवन को बेहतर बनाने के लिए सरकारों को उदार नीतियां अपनानी चाहिए। वो ये भी उम्मीद रखते हैं कि आने वाले चुनावों में उनकी आवाज़ सुनी जाए और उनके रोजगार से जुड़े मुद्दों को गंभीरता से लिया जाए।
एक ऐसे समय में जब भारतीय अर्थव्यवस्था विकास की ओर बढ़ रही है, जहां युवा शक्ति को सही दिशा देने के लिए रोजगार एक बहुत बड़ी आवश्यकता बन चुका है। यदि हम yuva voters के उद्देश्यों और आवश्यकताओं का ही सम्मान नहीं करेंगे तो वो अपनी आवाज़ उठाने के लिए और भी सक्रिय हो सकते हैं। और युवा शक्ति जब अग्रेसिव होती है ना, तो एक बहुत ही घातक कदम हो जाता है। तो राजनीतिक दलों को yuva voters के रोजगार के मुद्दों को सीरियसली लेने की अब बहुत बड़ी ज़रूरत आन पड़ी है और उनके भविष्य को बेहतर बनाने के लिए ठोस नीतियों को अपनाने का संकल्प भी उन्हें करना होगा। और अगर ये सारे संकल्प एक निर्दलीय उम्मीदवार करता है तो उन्हें युवाओं का ना सिर्फ सपोर्ट मिलता है, बल्कि युवाओं के वोट हासिल करके उन्हें अगर काम करने का मौका मिलता है तो वो आगे भी उनका बहुत बड़ा सपोर्ट बन सकते हैं। क्या है आपकी राय, क्या है आपका सोचना, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और इसी तरह के और वीडियोस के लिए देखते रहिए rajasthan samvad। नमस्कार।